नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टियो ओन चैनल, वेल्थ फर्स्, दोस्तों काफी सारे लोग आपको बताते रहते हैं, ऑपरेटर्स ने किया बवाल, ऑपरेटर्स ने डिटेल निवेशकों का माल लूटा, एंड सो ओन, तो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप ऑपरेटर्स को चार्ट पे ट्रैक कर सकते हैं, और उसी समय पोजिशन बना करके, बंपर मुनाफ़ा कमा सकते हैं, भाई, ऑपरेटर कोई खराब चीज नहीं है, ऑपरेटर ड्राइव्स दे मार्केट, तो ऑपर चल जाए, और आप वहीं एंटर कर जाएं, तो क्या कहना हो, दोस्तों ये ही चीज़ की बेसिस पर मैंने ये वीडियो बनाया था, और मैंने आपको कैसे आपको इनको identify करना है and you have to take position okay so without wasting any time we'll begin लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले ताकि आपको regular updates मिलते रहे हैं plus कुछ extra सीखना चाहते हैं you can consider joining as a member यह बहुत सारे privileges हैं, बहुत सारे host of benefits हैं, आपके लिए exclusive videos भी मैंने बनाने शुरू कर दिया है तो दोस्तों if you want to join, you can consider joining as a member as well तो दोस्तों यह है price action strategy price action की strategy है लेकिन इसमें हमें पता करना है कि कैसे और कब operator enter हुआ, ताकि हम भी उसी समय पर enter कर सकें और अपनी position को बना सकें, ठीक है call put के segment को हम लोग cover नहीं करेंगे, हम लोग अपना simple basic stocks के बारे में समझेंगे, तो भाई हम लोग इस video में क्या कैसे सिखने वाले हैं, हम लोग सिखने वाले हैं कि कौन है operator, who is that operator, how to find the entry of operator, कब वो enter हुआ है किसी stock में और कब वो exit हुआ है, बास समझ में अगई, और जब वो entry होगा तो फिर क्या effect दिखाए पड़ेगा chart के उपर, और आप उस entry का कैसे best use कर सकें, अपने profit को maximize करने के लिए उसके बारे में पूरी की पूरी information और जनकारी आपको मिलेगी by the end of the video लेकिन अभी तक है आप वीडियो को लाइक करना भूल गया है तो smash कर दे like button because you tend to forget smash the like button so that we can continue getting good content, good videos for you all on routine basis दोसों साशा के साथ क्या आपने कर दिया smash like button को हम लोग पहले जानते हैं, who is an operator operator है कौन, ये कौन है कोई गुंडा है, कोई बदमाश है कोई डाकू है, तो भाई he is just another market participant वो भी एक market में participant है आप की तरह है, मेरी तरह है दूसरे, किसी भी आदमी की तरह है वो भी एक market का participant है एक trader है, ओके लेकिन वो क्या करता है वो एक manipulate करने के लिए अपने self gain के लिए हर आदमी अपने self gain के लिए तो काम कर रहा है मैं अपना market में काम कर रहा हूँ तो किसली कर रहा हूँ, ताक कि मुझे profit हो of course आप भी करने है, तो आपको profit हो so this is writing, this is actually wrong frankly speaking, तो भाई वो क्या करता है वो market को manipulate करता है with the help of the liquidity which he has, liquidity मतलब भाई जिसके पास पैसा है जिसके पास रोकला है वही price को ऊपर लेके जा सकता है वही market को influence कर सकता है so he is a market participant who has lot of money जिसका ज़्यदा पैसा है, वही है operator और वो कौन हो सकता है, liquidity किसके पास ज़्यदा होती है, वो होती है या तो stock brokers के पास क्योंके पास काफी सारा fund होता है जिसके वो stock को manipulate कर सकते है या फिर वो कोई speculator हो सकता है speculator can be any person who has a lot of money, a big investor or any person who has got insider news और वो कोई भी हो सकता है, you know insider तो कोई भी हो सकता है, जिसको की company insider information पता हो so ये होता है operator operator कोई खराब आदमी नहीं है he is the person जिसकी वज़े से market drive होती है market उपर जाती है, stock price उपर जाते है और of course, जब उसका profit निकल जाता है तो वहाँ से time से निकल जाता है और retail वाले फसे रह जाते है अब operator करता क्या है what does he do, उसका modus operandi क्या है वो clandestinely he clandestinely gets into position आपको पता ही नहीं चलेगा कोई evidence ही नहीं छोड़ेगा कि वो enter कर चुका है आपको लगेगा यार कुछ enter तो यह price तो ऐसे ही चल रहा है कोई फरक तो पल नहीं रहा है कोई entry नहीं है जबकि वो enter Corona virus है वो Corona virus की तरीके वो अंदर चला जाएगा और आपको symptom का पता चलेंगे 21 days के बाद में 21 days के बाद में आपको लगेगा रही है यह price तो एकदम से भाग गया यह कैसे भाग गया लेकिन वो operator एंटर कर चुका है वो आपको पता ही नहीं चला अब कैसे पता करना है that I will tell you and he makes sure no change in price takes place लोग बोलते ना भावी भगवान है तो उसको भी मालूम है कि लोगों को यह मालूम है कि भावी भगवान है तो भाव को बढ़ने नहीं देता है वो इस तरह से भाव को manipulate करता है कि भाव बढ़ेगा नहीं लोगों का cut जाएगा क्योंकि लोग तो यह देख रहे हैं ना यह भाव भगवान है भाव उपर चलाएगा तो इसका मतलब है प्रिस्टॉग उपर जाएगा वो भाव को बढ़ने ही नहीं देता है और अपनी position को ले लेता है अब price manipulate कब होता है जब उसको लगता है कि काफी सारे retailers घुस गए है उसमें पूरी news factor in हो गई है तब price react होता है और उसके बाद he gets out of the position तो वो जब आता है entry करता है तब price में कोई भी change नहीं होता है price में price से flat चलता रहता है और जब उसके retail participation chart होता है then he exits अब यह कैसे chart पे आप उसको predict करें कैसे chart पे देखें वो भी समझ लेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग जान लेता है कि हमको profit क्या होगा अगर हम लोग जान गए कि operator कहाँ पर enter कर रहा है कहाँ exit कर रहा है तो भाई हमको अगर यह पता चल जाए कि by button दबा नहीं सकते है कि हमको भाई एक साथ तो बताएगा नहीं कि भाई मैं कर रहा हो तुम भी कर लो यार तो you cannot know the exact time but yes उसके आस पास भी अगर आपने enter किया तो भी आप अच्छा कसा मुनाफ़ा कमा सकते हैं so कैसे पता करें how do we know how to find that operator has entered तो because जैसे कि मैंने आपको बताया उसको वो सिर्फ इस कमी को पकड़ता है कि market में price ही भगवान है हना price भगवान है उसको इस कमी को पकड़ता है तो वो क्या करता है he knows that hence he knows he does not let the price to fluctuate और वो price को कैसे fluctuate नहीं होने देता है वो मैं आपको किसी और subsequent videos में बताऊंगा लेकिन फिलहाल वो जब entry करता है तो price को fluctuate नहीं होने देता लेकिन वो एक चीज की trail छोड़ जाता है और वो क्या होता है volume क्यों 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 जब वो बड़े volume में enter करता है या फिर exit करता है तो वो चीज छुपी नहीं रह जाती है वो दिखाई पड़ जाती है although price same दिखाई पड़ता है price में आपको हल्चल समझ में नहीं आती है लोग क्या देख रहे हैं लोग price section देख रहे हैं price भगवान है price भगवान नहीं है वो volume पे काम करके निगल जाता है अब कैसे पता करें how to know that let's go straight to the charts and learn की कैसे उसकी entry होती है तो दोस्तों आज बजाज finance approximately 11% उपर रहा रहा कि नहीं रहा मैंने आपको ये चीज आपको 4 दिन 3 दिन पहले बता दी थी तो कैसे मैंने आपको बताया था कि उसमें आप enter कर जाएए कर जाएए और आज 11% अंदर हो गया बाकि कई सारे तो अपरेटराज निकल भी गया होंगे तो let's see on the chart how do you identify it दोस्तों ये है बजाज finance का चार्ट ओके आपके सामने है अब इसमें हमको देखना क्या है वो समझ लेते है तो दोस्तों आपको जैसे दिखाएए बड़ राइस चार्ट के ओपर भी तब प्राइस है रिजन एप्रॉक्सिमेटली 11% बढ़ा एक नहीं बढ़ा लेकिन आपकी नजरों से जो चीज़ हट रही और आपको दिखाई नहीं पढ़ रही है वो है इसके बढ़े हुए वॉल्यूम्स आपको लग रहा हुआ यह तो वॉल्यूम एक बराबर चल रहे है बढ़े का है आपको मैं दिखाता हूँ कि वॉल्यूम बढ़े क्यों नहीं है आपको क्यों नहीं दिख रहे हैं मैं आपको दिखाता हूँ जबकि price एक range में price is in one range however the volumes have increased multi-folds आपको दिखाता हूँ मैं अब दिक्कत यह है कि आप लोग छोटे समय का chart देखते हैं मैं इसको छोटा कर रहा हूँ I am just telescoping the view and now you will realize यह देखिए अब आप देखिए यह चीज़ पहले कितने volume रहते थे जब price उपर चड़ता था almost negligible रहता था अभी यह volume बढ़े हुआ है लेकिन price is falling in fact price तो price तो बढ़ी नहीं रहा है price वहीं पढ़ा हुआ है और volume उपर जा रहे है इसका मतलब क्या है operators are buying this stock और जब यह stock यहाँ पर निकल जाएगा आप लोग इसमें घुस जाएंगे तब वो यहाँ से exit मारेगा बास समझ में आ रही है what I am telling I hope you are able to get भाई जब volume बढ़ रहे हैं वहाँ पर आपको enter करना है volume बढ़ रहा है price गिर रहा है वहाँ पर आपको enter करना है and especially जब आपको यह बड़ी बड़ी मीनारे दिख रही है green color की this is the time when you have to get into the right position at the right time अब इसमें जो green color का यह जो आपको pillar दिखाई पड़ रहा है volume का तो इस बार में buyers जादा है sellers कम है और जो यह red वाला बार है इसमें sellers जादा है buyer कम है but at the same time आप देखेंगे कि price तो बढ़ी नहीं रहा है ना घट रहा है तो यह buyer seller इतने जादा क्यों बढ़ रहे है because this is the entry and these are the exits of operators तो दोस्तों इस प्रकार चे प्राइस को manipulate करते हैं और आप देख सकते हैं यह बिल्कुल dry पढ़ा है volume and यहां पर कितना ज़्यदा volume increase कर चुका है so this is how we identify दूसरा चार्ट देखते हैं एक चार्ट में नहीं दूसरा चार्ट देखेंगे अब यह लगा है VIP का चार्ट मैंने दोस्तों एक वीडियो बनाया था जिसने मैंने बताया था कि एक कोई आपरेटर ने फ्रेश बाइंग करी है VIP इंडस्ट्रीज में क्या प्राइस बढ़ा है लोग तो भाव भगवान छे भाव भगवान छे में लगे हुए है भाव तो बढ़ा ही नहीं है लेकिन यहां पर ओपर खरीददारी करके जा चुका है especially जब अपना लोग माल बेज करके निकल रहे है प्राइस फ्लैट पड़ा हुआ है कुछ नहीं हो रहा है यहां पर ओपरेटर ने सही समय पर बिलकुल आधे दामों पे माल को खरीद लिया अब कितने आधे दामों में यह VIP इंडस्ट्रीज का जो स्टॉक था 500 रुपीज का कितने प्रैस पर खरीदा उसने है मात्र जस्ट 200 रुपे के आसपास यह देखी यहां वो बाइंग करके जा चुका है कर चुका है नहीं कर चुका है अब क्या होगा आज आज 6% VIP उपर है कल बाइचेंज बढ़ा यह कभी आगे सब्सक्वेंटली बढ़ा तो ही विल एग्जिट इस पोजिशन बास समझ में आई तो आपको क्या देखना है यूँआफ तो सी कि प्राइस बढ़ नहीं रहा है लेकिन वॉल्यूम बढ़ रही है यूँआफ तो आपको वह पोजिशन बनानी है बिलीव यूमी यूँआफ इसली उर्न 5 तो 6 रदर 10% विदिन आ शौर्ट स्पैंट वेड़ी वेड़ी शौर्ट स्पैंट आप मेभी 5 तो 6 देखनी सेशन दोस्तों एग्जम्पल्स एंडलेस है मैं आपको एग्जम्पल्स देता चला जाओंगा फिर भी एक और एग्जम्पल्स देने के बाद ही क्लोस करूँगा I'll just go over one more example So this is the chart of Biocon और आज Biocon कितना उपर था मालू मैं आपको Almost close to 9% The Biocon was up 9% और आप देखेंगे कि Biocon में Price आज बढ़ा है लेकिन Volume का बढ़ी थी पिछले Trading Session में पिछले Trading Session में Price नहीं बढ़ा आप देखिए Price उतना नहीं बढ़ा जितनी की Volume बढ़ी है इसका मतलब क्या है यहाँ पर Operator एंटर कर चुका है और अगर आप Morning में एंटर किये होते तो You'd have earned Handsome of Money लेकिन आप लोग कहेंगे यह stock हमको क्यों नहीं बता देते हो यह सारी कि सारी चीज़ें मैं आपको बता दूँगा तो आप Homework कैसे करोगे How will you work How will you do your homework तो दोस्तों यही सारी चीज़ें तो कुछ up the sleeve में रखता हो और जब यह कोई बोलता न ओपरेटर ने मचाया हला ओपरेटर ने माल बेज दिया और ओओओओओओओओओओद तो यह कभी भी कोई बोले तो उससे कहना भीया एक काम करो आप चार्ट देखो आप चार्ट समझो अब आप इतने स्ट्रेंदन हो गए हैं कि जो भी कोई बोलो ऑपरेटर ऑपरेटर चीखे तो आप उसको समझा देना कि बहुत अब हम समझ गए हैं कि ऑपरेटर कैसे ऑपरेट करता है और कैसे चार्ट पे उसको इडेंटिफाइ करता है आपको मैं सिर्फ एक प्रोटीब यही देना चाहता हूँ दोस्तों कि वेनेवर दी ऑपरेटर एंटर्स दव प्राइसेज आर ओल्मोस्ट फ्लैट क्योंकि वो इंशूर करता है कि जो चीज मैं कर रहा हूँ वो मार्केट को ना पता चले क्योंकि अगर जो वो चीज कर रहा है मार्केट को पता चल गई तो फिर दैस नौडा सी करेट तो भाई मार्केट को जो चीज दिखती है वो होती नहीं और जो होती है वो दिखती नहीं तो वो चाहता है कि मैं वो चीज करूँ जो की market को ना देखे और वो कैसे दिखाई पड़ता है with the help of price तो अगर price और volume दोने move कर रहे हैं इसका मतलब operator का move नहीं है बास समझ में आई कोई बोलता है operator ने market हिला दी तो अगर price भी move कर रहा है volume भी move कर रही है तो वहाँ पर operator नहीं है और name of stock देखो मुझे comment section में लिखके बताओ कि stock का नाम और किस date पे आपने देखा है जब price flatter है और volume बढ़ी है और आप देखेंगे surprise रहे जाएंगे कि stock वहाँ से उपर चला गया है and same goes with the selling also price flatter है और वहाँ पर red candle बनी है तो उसके बाद price गिरेगा भी तो आपका मुझे होग करके बताना है दोस्तों इस वीडियो को share करो friends के साथ ताकि वो लोग भी educate हो सके you will discuss, you will question you will question the strategies जब आप question करेंगे तभी एक logical conclusion पे आप पहुँचेंगे you will you know he will give you some other stock you will discuss some other stock तो discuss करने से you will learn more so you can share it with your friends and discuss this strategy and discuss this very very important concept of operator operating in the market so I hope दोस्तों आपको भी पसंद आया होगा पसंद आया तो share करें friends के साथ because I have already shared it with 3 lakh plus people I want you to share with at least at least 3 people और अभी तक लाइक नहीं क्या तो smash करो लाइक बटन तक ही इस प्रकार के regular updates आपको मिलते रहें thank you so much friends for watching and giving your precious time bye-bye for now